हेलो जी, नमस्कार, केम छो, राम राम साहब, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे अपने यूट्यूब चैनल train life में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। तो शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को बिना देर किए। तो जैसा कि आपको पता ही होगा, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज ही के दिन माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है, जिसमें अगर बात की जाए नाइन्थ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में तो ninth Vande Bharat express train mumbai से साईनगर शिरडी के बीच में चलाई गई है, जिसमें बाईस दो सौ तेईस सी एस एम टी से साईनगर शिरडी जो डेली वंदे भारत एक्सप्रेस संचालित की जाएगी। ट्यूसडे को छोड़कर यह ट्रेन सी एस एम टी से छः बीस बजे रवाना होकर सेम डे ग्यारह चालीस बजे साईनगर शिरडी पहुंचाएगी। उसी प्रकार गाड़ी संख्या बाईस दो सौ चौबीस Sainagar Shirdi C S M T जो साईनगर शिरडी से डेली संचालित की जाएगी, ट्यूसडे को छोड़कर सत्रह पच्चीस बजे साईनगर शिरडी से डिपार्चर होकर C S M T arrival time बाईस पचास बजे होने वाला है सेम डे। अगर बात करें स्टॉपेज की तो यह ट्रेन दादर, थाने, नासिक रोड रुकने वाली है। फिर बात करते हैं टेंथ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में। गाड़ी संख्या बाईस दो सौ पच्चीस सी एस एम टी से सोलापुर के बीच में संचालित की जाएगी टेंथ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, जो वेनसडे को छोड़कर सोलह पाँच बजे सी एस एम टी से डिपार्चर होकर सोलापुर में अराइवल टाइम इसका बाईस चालीस बजे होने वाला है। उसी प्रकार बाईस दो सौ छब्बीस Solapur C S M T Vande Bharat express train Thursday को छोड़कर सोलापुर से छः पाँच बजे डिपार्चर होकर सी एस एम टी बारह पैंतीस बजे पहुंचने वाली है। अगर बात करें इस ट्रेन के स्टॉपेज के बारे में तो यह ट्रेन दादर, कल्याण, पुणे और कुर्डवाड़ी रुकने वाली है। अगर बात की जाए इन ट्रेनों दोनों वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों के कोच कंपोजिशन के बारे में तो इन दोनों वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर two AC executive class and चौदह एसी चेयर कार प्रेजेंट होने वाले हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, जोधपुर के पीपाड़ राइका बाग एरिया में ट्रैक में चल रहे डबलिंग कार्य की वजह से सीकर से रेवाड़ी के बीच में संचालित होने वाली ट्रेन को 8 फरवरी से 20 फरवरी तक रद्द किया जा रहा है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि सीकर रेवाड़ी के बीच में चलने वाली ट्रेन जोधपुर हिसार एक्सप्रेस ट्रेन के रेक को भी शेयर करती है। तो ये थी आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।